दो आयों जैसा कि आप जानते हैं कि बसंद कालिन मूं की बुआई का लगभग हो चुकी है बसंद कालिन में मूं की दिखाई पड़ते हैं तो हमें तुरंत कीट नाशक का छिड़काव करना चाहिए कीट नाशकों में प्रमुख है इनीडा क्लोरोपिड इसकी इसका छिड़काव हम 0.2 ml प्रति लीटर की दर से कर सकते हैं उसके अलावा हम चुनकी फसल शुरुआत के दिनों में लगभग 30 द चीज़नों में हमें फसल की ठीक से निराइगुडाई की आशकता होती है पहली निराइगुडाई लगभग बुवाई के 20 से 25 दिन के बाद करनी चाहिए निराइगुडाई के उपरांथ हमें कीट नाशक का छिड़काव करना चाहिए हमें प्रिवेंटिव स्प्रे करना अगर जब हमें एक आदो कीट दिखते हैं तभी स्प्रे कर देना चाहिए जब टेंपरेचर हमारा बढ़ेगा तब समुचित पानी की भी व्यस्था होनी चाहिए फ्लावरिंग के समय जब फू लाते हैं और फल बनते हैं तब भी विशेश रूप से हमें कीड़ों का ध्यान रखना पड़ेगा और छिड़काओं करना पड़ेगा जहां तक ग्रीश मिरितु में बोज जाने वाली मौंग का सवाल है उसके लिए आप पूसा सद्थान में न सीट प्रती हेक्टेर की दर से चाहिए होगा सीट को बुवाई से पहले हमें ट्रीट करना चाहिए बैविस्टीन थिराम या क्याप्टान से ट्रीटेट सीट को हमें लाइनों में पंक्तियों में बोना चाहिए पंक्ति से पंक्ति की दूरी 30 cm होनी चाहिए वहां पाधे से पादे की दूरी 10 सेंटीमिटर होती है मौही में और ग्रीश में मौन को वहीं बोया जाएगा जहां पानी की समुचित व्यस्ता हो क्योंकि एक तो हमें पहले प्रिसोई इरिगेशन जिसको पलेवा कहते हैं वो देना पड़ेगा पलेवा करने से हमारा बीज दर जो भी हम बी दिन पर उसके बाद फिर अगर टेंपरिचर ज्यादा बढ़ता है तो नीट बेस दो पानी देने पड़ते हैं कभी कभी तीन पानी भी देने पड़ेंगे अगर टेंपरिचर 40-42 डिग्री हो जाएगा आज कल जो हम प्रजातियां होते हैं वो 60-50 दिन में पकर तैयार हो ज कर दो कह जाएब ऑड़ते हैं